व्यूअर्स, यहाँ हमने दही बल्ले बनाने के लिए ली है ढाई सौ ग्राम उड़द की सफ़ेद दाल, जिसे हमने चार घंटे भिगो कर रखा है। अब हम उसे मिक्सर ग्राइंड कर लेंगे। बहुत ही बारीक ग्राइंड करनी है। ग्राइंड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक, और नमक ऐड करने के बाद हम इसे ढीले हाथ से अच्छी तरह फेंटेंगे। जितना ज़्यादा फेंटेंगे उतने सॉफ्ट दही बल्ले बनेंगे। जिस तरह से मैं कर रही हूँ बिल्कुल इसी तरह फेंटना है और अच्छी तरह से फेंटते जाना है। अच्छी तरह फेंटने के बाद मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। हमें दही बल्लों को डीप फ्राई करना है और गोल गोल दही बल्ले हमें इसमें डालने हैं। यहाँ पर हम दही बल्लों को अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। और फ्राई करने के बाद मैंने यहाँ भगोने में पानी लिया है और उसमें नमक मिलाया है, यानी कि नमक के पानी में हमें अपने दही बल्ले डालने हैं। इसी तरह सभी दही बल्ले तैयार कर लें और नमक के पानी में डालते जाएं। फिर उसे हल्के हाथ से दबाकर हम एक बाउल में निकाल लेंगे। दही बल्लों को हल्के हाथों से दबाएं। याद रखें, ज़्यादा तेज़ दबाएंगे तो हमारे दही बल्ले टूट जाएंगे क्योंकि वो सॉफ्ट बहुत बने हैं। दही बल्लों को सर्व करने के लिए हम इसमें डालेंगे इमली की खट्टी मीठी सोट। अगर आपको इसकी वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिर इसके बाद हम यहाँ दही डालेंगे। मैंने दही में चीनी मिलाई है, यानी कि हम मीठी दही डालेंगे, उससे टेस्ट ज़्यादा बढ़ जाता है। और उसके बाद मैं, मेरे पास है यहाँ पर चाट मसाला। चाट मसाला डालेंगे और फिर आपके दही बल्ले तैयार।